भारतीय कप्तान viratkohli और उप कप्तान rohitsharma ICC onedayranking में पहले दो स्थान पर कायम हैं, जबकि तेज गेंदबाज Jasprit Bumrah गेंदबाजों की रैंकिंग में दूसरा स्थान बनाए हुए हैं। viratkohli 871 अंक के साथ टॉप पर हैं, जबकि रोहित 855 अंकों के साथ दूसरे स्थान पर हैं। इंग्लैंड के खिलाफ पहले टेस्ट में शानदार पारी खेलने वाले पाकिस्तान के babarazam ने आठ सौ उनतीस अंकों के साथ तीसरे स्थान पर हैं, जबकि न्यूजीलैंड के rostaylor 818 अंकों के साथ चौथे स्थान पर हैं। दक्षिण अफ्रीका के फॉफ डु प्लेसी 790 अंकों के साथ पांचवें स्थान पर हैं। वहीं बुमराह 719 अंक के साथ गेंदबाजों की सूची में दूसरे स्थान पर हैं, जबकि न्यूजीलैंड के trentboult पहले स्थान पर हैं। अफगानिस्तान के muziburrehman 201 अंकों के साथ तीसरे और ऑस्ट्रेलिया के पैट cummins आठ सौ नवासी अंकों के साथ चौथे स्थान पर हैं। cummins टेस्ट रैंकिंग में टॉप पर हैं और वह आईपीएल में भी सभी विदेशी खिलाड़ियों में सबसे महंगे खिलाड़ी हैं। साउथ अफ्रीका के कैगिसो रबाडा छह सौ पैंसठ अंकों के साथ पांचवें स्थान पर हैं। इंग्लैंड के कप्तान eoinmorgan ने अंतिम वनडे में सेंचुरी लगाई। उन्हें एक पायदान का फायदा मिला और वह बाईसवें स्थान पर हैं। jonnybairstaw एक पायदान के फायदे से तेरहवें स्थान पर पहुंच गए हैं। सैम बिलिंग्स 132 रन जुटाने के बाद रैंकिंग में 146वें स्थान से प्रवेश करने में सफल रहे। इंग्लैंड के गेंदबाजों में लेग स्पिनर adilrashid उनतीसवें से 25वें स्थान पर पहुंच गए। इंग्लैंड को सीरीज में मिली जीत से icc पुरुष विश्व कप सुपर लीग में 20 अंक मिले, जिसमें 13 टीमें भारत में होने वाले अगले 2023 विश्व कप के लिए सीधे क्वालिफाइड स्थान हासिल करने की कोशिश करेंगी। आयरलैंड के 10 अंक हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।